सिनर्जी, सिनर्जी का फर्स्ट पार्ट है। सिनर्जी का मतलब होता है एक्स्ट्रा एनर्जी, अतिरिक्त ऊर्जा। The meaning of synergy is synergism, broadly combined action or operation, or operation. ये सिनर्जी का जो मतलब होता है कि एक्स्ट्रा एनर्जी, अतिरिक्त ऊर्जा, ये तब होता है जब वर्किंग टुगेदर, जब लोग साथ साथ काम करते हैं, एक साथ काम करते हैं ढेर सारे लोग, तब जो है सिनर्जी पैदा होती है। यानी जितना योग होता है सबका, उससे ज़्यादा एनर्जी पैदा होती है, उसी को एक्स्ट्रा एनर्जी कहते हैं। और सिनर्जी का अर्थ है सिनर्जीवाद। सिनर्जी का अर्थ है सिनर्जीवाद, विस्तृत रूप से जुड़ी हुई क्रिया अथवा कार्य, विस्तृत रूप से जुड़ी हुई क्रिया अथवा कार्य, ब्रॉडली कंबाइंड एक्शन और ऑपरेशन। जब बहुत ज़्यादा लोग मिल करके बढ़िया टीम स्पिरिट से काम करते हैं, किसी काम को करते हैं, चाहे आंदोलन करें, चाहे संगठन बनाएं या कोई और काम करें, किसी उद्योग में काम करें, लेकिन ये कि उनका मनोबल ऊंचा होना चाहिए, ऊंचा हो तो उससे जो है सिनर्जी पैदा होती है, यानी अतिरिक्त ऊर्जा पैदा होती है, अतिरिक्त ऊर्जा। तो जो बड़े-बड़े जो लीडर होते हैं अपने अपने क्षेत्र के, वो लोग अपने क्षेत्र में सिनर्जी पैदा करने का काम करते हैं, क्योंकि बिना सिनर्जी से ज़्यादा अच्छा काम होता नहीं है। जो प्रॉफिट कहते हैं, प्रॉफिट निकलना चाहिए और जितना आप इनपुट लगा रहे हैं उससे ज़्यादा आउटपुट निकलना चाहिए, तो वो, वो इसलिए सिनर्जी पैदा करते हैं लीडर लोग। अगर जितना इनपुट लगाया है उतना भी नहीं निकल रहा है <laughs> तो फ़ायदा क्या है। <laughs> तो लेकिन जो हमारे सुप्रीमो नेता बहुजन के हैं, <laughs> तो जितना आप लगाते हैं इनपुट, आउटपुट नहीं निकलता है, आउटपुट नहीं निकलता है, यानी वो सिनर्जी पैदा नहीं कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं। The interaction of elements that when combined produce a total effect that is greater than the sum of the individual elements, sum of the individual elements. बहुत से तत्वों की आपसी क्रिया, बहुत से तत्वों की आपसी क्रिया जब वो जुड़कर, जब वो जुड़कर कुल परिणाम पैदा करते हैं जो कि अलग-अलग तत्वों के योग से ज़्यादा होता है, जो कि अलग-अलग तत्वों के योग से ज़्यादा होता है, तो ज़्यादा, तो, तो ज़्यादा होता है, जो ज़्यादा होता है वही सिनर्जी है, जो ज़्यादा होता है वही सिनर्जी है। जैसे 10 लोग हैं, पचास पचास के जी का अगर वज़न उठा सकते हैं या दस लोग हैं, अगर दस दस के जी का वजन उठा सकते हैं तो दस लोग मिल कर के सौ के जी उठाएंगे, एक कुंटल। लेकिन ऐसा देखा गया है कि जब वो टीम से काम करते हैं, टीम बना के काम करते हैं, तो वही दस लोग जो है सौ के जी से ज़्यादा वजन उठाते हैं, ज़्यादा वजन उठाते हैं। तो वही जो ज़्यादा वजन उठा लेते हैं तो उसी को सिनर्जी कहा गया है, एक्स्ट्रा एनर्जी, अतिरिक्त ऊर्जा उसी को कहा कहा गया है, कहा जाता है। ये करके भी देखा जा सकता है, आप, आप करके देख सकते हैं इसको कि जब लोग टीम स्पिरिट से काम करते हैं तो ज़्यादा काम होता है, ज़्यादा काम होता है। The combined power of a group of things when they are working together, that is greater than the total power achieved by each working separately, each working separately. कुछ वस्तुओं के, कुछ वस्तुओं के समूह की जुड़ी हुई शक्ति, कुछ वस्तुओं के समूह की जुड़ी हुई शक्ति जब वो साथ-साथ काम करते हैं, जब वो साथ-साथ काम करते हैं, वो ज़्यादा होती है, वो ज़्यादा होती है कुल शक्ति से, कुल शक्ति से जो अलग-अलग, अलग-अलग हर एक के काम करने से प्राप्त होती है। जो कुल, कुल शक्ति जो अलग-अलग ए, हर एक के काम करने से प्राप्त होती है। अब जैसे फुले अम्बेडकरी आंदोलन के ढेर सारे संगठन हैं, जिसको देखो वही फुले अम्बेडकरी आंदोलन <laughs> है चला, चला रहे हैं, सब अलग-अलग चला रहे हैं, अलग-अलग। लेकिन अगर यही जुड़ करके काम करें, एक साथ जुड़ करके काम करें, तो निश्चित रूप से ज़्यादा एनर्जी पैदा होगी, ज़्यादा ऊर्जा पैदा होगी। तो इसी को सिनर्जी कहा गया है। तो जो अच्छे नेता होते हैं, डेमोक्रेटिक लीडर होते हैं, जो चमत्कारिक नेता होते हैं, ऑथेंटिक लीडर होते हैं और नैतिक नेता होते हैं, वो इस काम को करते हैं। वही लोग सिनर्जी पैदा करते हैं। ये जो सुप्रीमो जो होते हैं, सुअर होते हैं, जंगली जानवर होते हैं, सुप्रीमो नेता जो हैं <laughs> कोई सिनर्जी नहीं पैदा करते, <laughs> सिनर्जी पैदा होने नहीं देते। अगर कोई पैदा होती तो खुद ही पी जाते हैं, खुद ही पी जाते हैं। तो इस, तो इन्हीं इन्हीं, इन्हीं जो है सुप्रीमो नेताओं के वजह से फुले अम्बेडकरी आंदोलन का कबाड़ा हुआ है, <laughs> कबाड़ा हुआ है। A plus B whole square equal A square plus B square plus two A B. इसको जो है सिनर्जी को मैथमेटिकली भी समझा जा सकता है। मैथमेटिक्स की भाषा में जैसे अब ए और बी दो लोग हैं, अगर अलग-अलग काम करते हैं तो उनका स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर मिलेगा, बी स्क्वायर मिलेगा। लेकिन अगर वही दोनों एक साथ टीम बना करके काम करेंगे तब देखिए A square plus B square plus two A B, ये जो टू ए बी ज़्यादा निकल रहा है इसी को सिनर्जी कहते हैं। गणित की भाषा में इसको ऐसे समझाया जाता है कि सिनर्जी को कैसे आप समझा सकते हैं। तो गणित की भाषा में इसको लोग इसी तरह से समझते हैं। तो हम मूल निवासी बहुजन के लोगों को भी इसी तरह से समझते हैं, सम, समझना चाहिए कि ये जो सुप्रीमो नेता हैं आपस में लड़ते रहते हैं, <laughs> कभी एक जगह इकट्ठे नहीं होते हैं। अगर ये डेमोक्रेटिक हो जाएं या डेमोक्रेटिक लीडर हैं और डेमोक्रेटिक लीडर अगर एक साथ बैठ करके काम करते हैं, मिलजुल के काम करते हैं, तब जा कर के ये टू ए बी निकलता है। इसी को कहते हैं अतिरिक्त ऊर्जा, सिनर्जी, सिनर्जी। तो आज, आज ज़रूरत है कि अगर भारत के संविधान को बचाना है शैतानों से और लोकतंत्र को बचाना है, और ये जो अग्निपथ, अग्निवीर, पता नहीं क्या-क्या आया है, नौजवानों का जीवन बर्बाद कर रहे हैं। जो नौजवान बेचारे इतने दिनों से सैनिक सेवा के लिए रात दिन दौड़ते रहे हैं, मेहनत करते रहे हैं, आज उनको चार साल के लिए, चार साल के लिए अग्निपथ पर चलाएंगे, अग्निवीर बनाएंगे। उसके बाद पचहत्तर परसेंट लोगों को, सेवेंटी फाइव परसेंट बच्चों को रिटायर कर देंगे, रिटायर कर देंगे। वो बेचारे चौकीदार बनेंगे और चौकीदार बनने की भी कोई गारंटी नहीं है, चौकीदार बनने की भी गारंटी नहीं है। तो ये जो हमारे सुप्रीमो नेता हैं उनकी बदमाशी की वजह से ये आज ये हालात दो हज़ार बाईस में हमारे मोदी जी ने पैदा कर दिया है नौजवानों के लिए। तो आज ज़रूरत है मूल निवासी बहुजन को कि सिनर्जी पैदा किया जाए, संगठनों में अच्छे से काम किया जाए, डेमोक्रेटिक स्पिरिट से काम किया जाए, फैमिली स्पिरिट से काम किया जाए, टीम स्पिरिट से काम किया जाए और इस सिनर्जी को पैदा किया जाए। ये अतिरिक्त ऊर्जा जब पैदा होगी तो <laughs> मोदी जी ऐसे कानून नहीं लाएंगे, ऐसी नीति नहीं लाएंगे, नई शिक्षा नीति नहीं लाएंगे, नई सैन्य नीति नहीं लाएंगे, ये अपने आप ख़त्म हो जाएगी, अपने आप ख़त्म हो जाएगी। ज़रूरत है सिनर्जी पैदा करने की इस मूल निवासी बहुजन में, इस मूल निवासी बहुजन में।